हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ganesh study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, CRPF कांस्टेबल Tradesmen परीक्षा 2023 कंटिन्यूसली आपके एग्जाम चल रहे हैं। आज आपके 4 जुलाई का फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम खत्म हो चुका है। तो 4 जुलाई 1st shift exam analysis अपने इस वीडियो में देखेंगे। तो आज जिनका भी 4 जुलाई फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम था वो सभी साथी इस पूरे वीडियो को ध्यान से एंड तक वॉच जरूर कीजिएगा, क्योंकि 4 जुलाई फर्स्ट शिफ्ट एग्ज़ाम में जितने भी gk, जीएस, करंट अफेयर और हिंदी से रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन सभी प्रश्नों का बिल्कुल 100% सही व सटीक उत्तर के साथ एग्जाम एनालिसिस आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो आज जिनका भी एग्जाम था वो सभी साथी वीडियो में ध्यान से एंड तक बने रहिएगा। चलिए आज की इस वीडियो को अपने शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करें उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिए और सभी दोस्तों के बीच इस वीडियो को पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर करना भी मत भूलिएगा। तो 4 जुलाई फर्स्ट शिफ्ट में पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि रजिया सुल्तान के बाद दिल्ली सल्तनत का प्रभावशाली शासक कौन बना था। तो रजिया सुल्तान के बाद दिल्ली सल्तनत का जो प्रभावशाली शासक बना था ये बना था गयासुद्दीन बलबन। तो गयासुद्दीन बलबन इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। और देखिए दोस्तों एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि दिल्ली की प्रथम महिला शासिका कौन बनी थी। ठीक है दोस्तों, तो वो बनी थी आपके रजिया सुल्तान। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा जो आज पूछा गया था कि रजिया सुल्तान के बाद दिल्ली सल्तनत का प्रभावशाली शासक कौन बना था, तो ये गयासुद्दीन बलबन बने थे। चलिए बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि इंसुलिन हार्मोन का उत्पादन कहाँ से होता है। देखिए दोस्तों, जो इंसुलिन हार्मोन है इसका जो उत्पादन है वो हमारे शरीर में अग्नाशय ग्रंथि की बीटा कोशिकाओं से होता है। तो अग्नाशय ग्रंथि की बीटा कोशिकाएं, इस क्वेश्चन का आपको क्या करना था, बिल्कुल राइट आंसर करना था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपसे पूछा गया कि भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में नागरिकता का प्रावधान किया गया है। देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान में जो नागरिकता का प्रावधान किया गया है वो अनुच्छेद 5 से 11 में किया गया है। तो आर्टिकल 5 टू 11 इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। इसके अलावा नेक्स्ट शिफ्ट में पूछा जा सकता है कि जो नागरिकता है वो तो अनुच्छेद 5 से 11 में है, परंतु वह भारतीय संविधान के किस भाग में है। तो नागरिकता तो, सॉरी, जो नागरिकता का वर्णन किया गया है वो भारतीय संविधान के भाग 2 में किया गया है। और आज आपसे अनुच्छेद पूछा गया था तो अनुच्छेद की बात करते हैं तो अनुच्छेद 5 से 11 में इसके बारे में क्या है बताया गया है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि रथ का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। देखिए दोस्तों, रथ के प्रमुख पर्यायवाची शब्द होते हैं जैसे सतांग, यान, छकड़ा, शकट, बैलगाड़ी, बोझ, शरीर, भार, सगड़, देह, परिमाण, देवयान, घोड़ा, वायुयान, विमान, रुकावट, इस, प्राप्ति, गाड़ी, ध्यान, गति, अवरोध, लाभ व योनि, अथवा, या, चाल या फिर यान, ये क्या है? रथ के प्रमुख पर्यायवाची शब्द होते हैं। तो आप मेरे को कमेंट करके बताइएगा कि आपको इनमें से कौन सा वाला ऑप्शन में दिया गया था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि खिज्र खां का कार्यकाल क्या था। ठीक है, टाइम पीरियड पूछा गया था कि इनका जो शासनकाल है वो कब से कब तक रहा था। तो खिज्र खां के अपने कार्यकाल की बात करते हैं तो इनका जो कार्यकाल रहा था वो 1414 से 1421 के मध्य में रहा था। तो 1414 से 1421 इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय पठारी क्षेत्र है। देखिए दोस्तों, भारत के क्षेत्रफल का जो 43% भाग है वो तो क्या है, मैदानी भाग है। इसके अलावा जो 29% भाग है वो पर्वतीय है तथा 28% जो भाग है बचा हुआ वो पठारी है। ठीक है, तो इसमें आपसे पूछा गया था कि पर्वतीय तथा पठारी क्षेत्र, ठीक है, तो यहाँ पे जो पर्वतीय का प्रतिशत रहेगा वो कितना रहेगा, पर्वतीय का प्रतिशत रहेगा 29 और पठारी क्षेत्र का जो प्रतिशत रहेगा वो रहेगा 28। ठीक है, तो आपको ऑप्शन में दिया गया होगा 29% या फिर 28% इस प्रकार से करके। ठीक है, और इसके अलावा जो 43% भाग है वो क्या है, मैदानी भाग है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि हड़प्पा सभ्यता ग्लोब में किस दिशा में स्थित है। तो हड़प्पा सभ्यता ग्लोब में दक्षिण पूर्व दिशा में स्थित है। ठीक है दोस्तों, तो दक्षिण पूर्व दिशा इस क्वेश्चन का आपको क्या करना था, बिल्कुल राइट आंसर करना था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि भारत में जो सर्वाधिक वर्षा होती है वो कहाँ पे होती है। तो भारत में जो सर्वाधिक वर्षा दर्ज की जाती है वो मानसी मासिनराम मेघालय में होती है। तो मानसी राम मेघालय इस क्वेश्चन का आपको क्या करना था, बिल्कुल राइट आंसर करना था। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि इनमें से कौन सा तन का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ठीक है, आपसे ऑप्शन में पूछा गया था कौन सा नहीं है, परंतु मैं आपको तन के प्रमुख पर्यायवाची शब्द बता देता हूं। इसके अलावा जो भी आपको ऑप्शन में दिया गया रहा होगा वही आपका राइट आंसर रहेगा। तो तन के प्रमुख पर्यायवाची शब्द होते हैं काया, देह, शरीर, बदन, तनु। ये क्या है, तन के प्रमुख पर्यायवाची शब्द होते हैं। इसके अलावा जो भी आपको ऑप्शन में दिया गया था वही इस क्वेश्चन का आपको बिल्कुल राइट आंसर करना था। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि आनंद भवन कहाँ पर स्थित है। देखिए दोस्तों, बात करते हैं अपने आनंद भवन के बारे में। तो जो आनंद भवन है वो इलाहाबाद में स्थित है। तो इलाहाबाद इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि भारत में तांबे के सिक्के की शुरुआत किसने की थी। तो देखिए दोस्तों, भारत में तांबे के सिक्के की जो शुरुआत की गई थी वो शेरशाह सूरी के द्वारा की गई थी। तो शेरशाह सूरी इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। ठीक है, और शेरशाह सूरी से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि शेरशाह सूरी का जो मकबरा है वो कहाँ पे स्थित है। तो शेरशाह सूरी का जो मकबरा है वो सासाराम बिहार में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? सासाराम बिहार में स्थित है। तो ये क्वेश्चन भी आपको ध्यान में रखना है, नेक्स्ट शिफ्ट में पूछा जाएगा। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि 2021 में अंतरिक्ष में जाने वाली तीसरी भारतीय मूल की महिला कौन बन गई है? तो 2021 में अंतरिक्ष में जाने वाली तीसरी भारतीय मूल की जो महिला बन चुकी है वो बन चुकी हैं शिरीषा बांदला। तो शिरीषा बांदला इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन में पूछा गया, जलोढ़ मिट्टी से एक क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन एग्जैक्ट क्लियर नहीं हो पाया, ना ही इसके ऑप्शन मिल पाए। अगर आपको ऑप्शन और क्लियर क्वेश्चन पता है तो आप कमेंट कीजिएगा, आपको राइट आंसर वीडियो के कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगले क्वेश्चन में पूछा गया, लुइस पाश्चर ने पाश्चराइजेशन की खोज कब की थी? तो लुइस पाश्चर ने पाश्चराइजेशन की जो खोज की थी वो 20 अप्रैल अठारह सौ बासठ को की थी। तो 20 अप्रैल अठारह सौ बासठ इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि शिलोंग का पठार किसके अंतर्गत आता है? देखिए दोस्तों, जो शिलोंग का पठार है वो छोटा नागपुर पठार के अंतर्गत आता है। तो छोटा नागपुर पठार इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन में पूछा गया, गौरव का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो गौरव का पर्यायवाची शब्द होता है स्वाभिमान, गर्व, घमंड, बड़प्पन, महत्व, गुरुता, गुरुत्व, इज्जत, समान, उत्कर्ष, उन्नति, गंभीरता, गहनता, कीर्ति। ये क्या है? गौरव के प्रमुख पर्यायवाची शब्द होते हैं। तो इनमें से जो भी कोई आपको ऑप्शन में दिया गया रहा होगा वही इस क्वेश्चन का आपको राइट आंसर करना था। तो फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस आज कंप्लीट कर लिया। वीडियो के अंत तक देखा धन्यवाद। पसंद आई लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।